आपका बहुत बहुत स्वागत है। मोना आलम पाकिस्तान से पत्रकार हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, कर्नल दानवीर रक्षा एक्सपर्ट, कमर आगा साहब विदेशी मामलों के जानकार हैं, जनरल GD Bakshi हमारे साथ रक्षा एक्सपर्ट के तौर पर जुड़े हुए हैं। और चूंकि GD Bakshi सबसे सीनियर यहाँ पर, शुरुआत उन्हीं से करना चाहूंगी। जनरल बख्शी, रूबिका लियाकत स्टूडियो से, सर पाकिस्तान का क्या आलम होता हुआ आप देख रहे हैं?
देखिए, जिस दिन Imran Khan साहब ने फौज से सीधी टक्कर लेने का निर्णय लिया था, उनको जो डेज थे वो नंबर्ड थे। वो भिड़ गए जो है जनरल बाजवा के साथ इस बिना पर कि वो फैज़ हमीद को डीजी आईएसआई चाहते थे और बाद में उनका मंसूबा था कि वो जो है पाकिस्तान आर्मी के चीफ बने और वो अपनी जो है रौब रुतबा पाकिस्तान की फौज के ऊपर जमाएं।
हम्म। हम्म।
ये गलती की थी नवाज शरीफ साहब ने जब उन्होंने चुनौती दी थी परवेज मुशर्रफ को। ठीक यही history repeats itself, if it does not repeat itself it certainly rhymes. उन्होंने जो ख्वाजा साहब थे उस वक्त जो लेफ्टिनेंट जनरल इंजीनियर्स के थे, डीजी आईएसआई थे, उनको वो चीफ बनाना चाहते थे और तब पाकिस्तान की फौज ने डायरेक्टली जो है मुशर्रफ साहब की कमांड में कू कर दिया था।
हाँ। हम्म।
अब पाकिस्तान की फौज बहुत स्मार्ट हो गई है, वो डायरेक्टली कू नहीं करती। पचहत्तर साल में से तीस साल तो उन्होंने डायरेक्टली राज किया है, लेकिन यह सबक सीख लिया है कि पूरी दुनिया का दबाव फिर उनके ऊपर आता है, इसलिए जी।
हम्म। जनरल बख्शी, माफी के साथ बीच पे रोक रही हूँ, लेकिन आप कह रहे हैं हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ और हिस्ट्री यहाँ पर पाकिस्तान में रिपीट होती हुई दिखाई दे रही है। मैं आप सबको इसलिए कुछ सेकंड्स के लिए रोकना चाह रही हूँ क्योंकि जिस खबर का मैं अभी-अभी जिक्र कर रही थी कि एक साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस हो सकती है पाकिस्तान में तमाम विपक्षी पार्टियों की।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।